हेलो एवरीवन, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा। आज की इस वीडियो के अंदर हम ये समझेंगे is it good to have political competition, कि देश के अंदर जैसे हम सभी को पता है कि चुनाव होते हैं, elections होते हैं, elections के अंदर कॉम्पिटिशन्स होते हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, पार्टिसिपेट करती हैं, लीडर्स पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत कैंपेन वगैरह बहुत तरीके की चीज़ें होती हैं। लेकिन क्वेश्चन ये किया जा रहा है कि क्या competition होना अच्छी चीज़ है? तो वैसे देखा जाए तो competition होना तो एक अच्छी चीज़ ही है। क्यों? क्योंकि इससे लोगों के पास चॉइस मिलता है। एटलीस्ट एक बंदा अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी है, अलग-अलग लीडर्स खड़े होते हैं। अगर ऐसा हो ही ना, अगर इस तरीके की चीज़ें हो ही ना, तो ये elections करवाने का मतलब ही क्या है कि जब एक ही बंदा elections में खड़ा है, जो, आ, कोई, कोई मतलब ही नहीं है, ज-, सारे वोट तो उसी को मिल जाएंगे। तो मानते तो हैं कि competition होना एक अच्छी चीज़ है, लेकिन इसके अलावा कुछ और भी पहलुओं का हम इस chapter के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम जिक्र करेंगे, उन पे भी ध्यान देना ज़रूर, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्या बताया जाता है, an electoral competition has many demerits. कि देखो जब भी Electoral competition होता है, जब भी elections के अंदर competition होते हैं, तो उसके कुछ डीमेरिट्स हमें देखने को मिलते हैं। अभी डीमेरिट्स कौन-कौन से हैं वो हम समझते हैं। पहला आता है it creates a sense of disunity and factionalism in every locality. You would have, पहले यहाँ तक, ठीक है। सो इसमें क्या कराया जाता है, इसमें बताया जाता है कि देखो सोसाइटी के अंदर क्या होता है, डिसयूनिटी क्रिएट हो जाए। सोसाइटी को छोड़ो, ये फैक्शनलिज्म का मतलब होता है कि हर घर घर मतलब बट जाता है। फैक्शनलिज्म का मतलब होता है कि बट जाना, क्लियर। सो इवन हमारी जो लोकेलिटी होती है, इवन घर घर भी बट जाते हैं। कैसे? एक घर है, एक घर में, अ, एक जो, अ, कुछ ग-, अ, लो मेंबर्स हैं वो अलग पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट कर रहे हैं और घर के कुछ मेंबर्स अलग पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, तो घर ही बढ़ जाते हैं, ठीक है। इवन साथ साथ लोकेलिटी बढ़ जाती है, गांव बढ़ जाते हैं, आ, कुछ ग्रुप के लोग या कुछ एक गली किसी और को सपोर्ट करती है, एक सोसाइटी किसी और को सपोर्ट करती है, दूसरी बगल वाली सोसाइटी वहाँ के रहने वाले किसी अलग पॉलिटिकल पार्टी को, अ, सपोर्ट करते हैं। तो इससे कहा जाता है कि डिसयूनिटी क्रिएट हो जाती है, एक भावना क्रिएट हो जाती है, मतलब भेदभाव वाली भावना क्रिएट हो जाती है, क्लियर। और आपने ये सुना होगा, you would have heard of people of complaining of party politics in your locality, कि आपने पार्टी पॉलिटिक्स तो सुना ही होगा। पार्टी पॉलिटिक्स का मतलब क्या होता है कि लोग जो हैं पार्टी के प्रति अपने बहुत वफादार होते हैं, क्लियर। चाहे अच्छा काम करे चाहे बुरा काम करे, बस आंख बंद करके चाहे भाई ये तो अच्छा है, मतलब वो आ, एकदम कहते हो ना पक्के वाले लॉयल होते हैं अपने प-, उस, आ, जो भी वो जिस भी पार्टी को पसंद करते हैं, चाहे अच्छा काम करे चाहे बुरा काम करे। तो अक्सर ये पाल-, पार्टी पॉलिटिक्स भी हमें लोकेलिटी में देखने को मिलती है कि कुछ, आ, जो ली-, लोग हैं वो अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करते हैं, कुछ हैं वो अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करते हैं। आए ना इतनी बात समझ, ठीक है।
दूसरा पॉइंट बताता है कि different political parties and leaders often level allegation against one another. तो होता क्या है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, जब भी elections होते हैं तो वो एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, कहते हैं नहीं इसकी गलती, इसने ऐसा किया वैसा किया, वही वाला बंदा उसको कहता है कि नहीं ये ये खराब है, इसने ऐसा किया, करप्शन किया, ये किया वो किया। तो बहुत ही ज़्यादा आप देख सकते हो ना कि गंदी होती चली जा रही है ना, एक दूसरे के ऊपर बहुत ही आरोप लगाए जाते हैं। आ, तीसरा पॉइंट है कि जो पार्टीज़ हैं, पार्टीज़ एंड जो candidates often use dirty tricks to win the elections, कि elections के दौरान क्या होते हैं, चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हो या कैंडिडेट्स हो, अक्सर वो लोग क्या करते हैं, डर्टी ट्रिक्स का उपयोग करते हैं elections को जीतने के लिए। कहीं ना कहीं जो पार्टीज़ हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनके मन में तो रहता ही है कि जहाँ पे भी कहीं मौका मिल जाए इस डर्टी ट्रिक्स का उपयोग करने का, वो करने का पीछे नहीं हटते, वो कर ही देते हैं। तो ये भी एक ख़राब चीज़ हमें नज़र आ रही है। अगला पॉइंट बता रहा है कि good people who may wish to serve the country do not enter this arena, कि ऐसे लोग जो सोसाइटी में एक्चुअली कुछ करना चाहते हैं, वो पॉलिटिक्स में जाके रियली मतलब डिवोटी होके लोगों के प्रति काम करना चाहते हैं, वो इस सारी झंझट को देखकर, इस सारी मतलब पॉलिटिक्स को देख के वो उनका मन ही नहीं करता। इसी वजह से पॉलिटिक्स में अच्छे लोगों की हमें अक्सर कमी महसूस होती है। अब ये एक अलग सा पॉइंट है, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझना चाहे। ये बताया जा रहा है कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, वो लोग अवेयर थे कि भाई प्रॉब्लम होगी, जो इस तरीके की प्रॉब्लम हमने समझी, घर घर बट जा रहे हैं लोग, अच्छे लोग नहीं आ रहे, डर्टी ट्रिक्स का उपयोग किया जा रहा है, तो ये लोग जानते थे इस चीज़ को कि भाई ये प्रॉब्लम तो होगी, लेकिन उसके बावजूद भी हमने फ्री competition in elections को चूज़ किया। और हमने क्यों ऐसा चूज़ किया? क्योंकि हम ये मानते थे, इवन वो बेसिकली वो लोग ये मानते थे कि ये सिस्टम जो है वो लॉन्ग रन में ही अच्छा परफॉर्म करेगा। मतलब शॉर्ट टर्म में थोड़ी बहुत इस तरीके की प्रॉब्लम तो हमें फेस करनी पड़ेगी। अगर इसका ब्रॉड विज़न देखें, उसे लॉन्ग टर्म में अगर हम देखें, तो हम ये पाएंगे कि ये जो विज़न है, ये जो चीज़ है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, इफ़ेक्टिव है। तो कहीं ना कहीं इस वजह से हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स है उन्होंने फ्री competition चुना। फ्री competition तो समझ ही रहे होगे ना कि कोई भी बंदा पार्टिसिपेट कर सकता है। मैं इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ, इवन आप भी चाहो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहो तो कर सकते हो। पर हाँ, ये ध्यान रखना कुछ कंडीशंस होती है, जैसे कि एज लिमिट। आपकी जब एज लिमिट उतनी हो जाएगी तो आप पार्टिसिपेट करने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। कुछ चीज़ें कंडीशंस होती हैं एलिजिबल होने के लिए, वो नॉर्मल सी होती है, कोई भी आराम से कर सकता है। क्लियर।
ठीक है, सो अब मूव करते हैं अपने कुछ आगे के पॉइंट्स के तरफ। यहाँ चीज़ों को हम समझ रहे हैं, ठीक है, धीरे धीरे हमारी जो नॉलेज है elections के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा डीप होते जा रही है। अगर हम देखा जाए तो एक आइडियल वर्ल्ड के वर्ल्ड के अंदर हम ये देखते हैं, ये मानते हैं कि जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो लोग ये जानते हैं कि जनता जो है वो क्या चाहती है और वो मोटिवेटेड रहते हैं by a desire to serve them. वो पूरी तरीके से मोटिवेट रहते हैं कि हमें जनता के प्रति काम करनी है। ले एक आइडल वर्ल्ड तभी होगा जब पॉलिटिकल लीडर्स इस चीज़ को समझेंगे, जो नेता होंगे हमारे वो इस चीज़ को समझेंगे कि जो जनता है, जो पीपल है वहाँ की, वो क्या चाहती है, उनकी डिमांड्स क्या है, और वो उसे कि उनकी डिमांड्स के प्रति एक ईमानदारी से काम करे, ऑनेस्टी के साथ काम करे। पर ऐसा नहीं देखने को मिलता, ये आइडियल वर्ल्ड है, रियल वर्ल्ड में कुछ ऐसा नहीं होता। एक्चुअली होता क्या है वो प्रॉब्लम्स हम समझेंगे कि रियल वर्ल्ड में क्या होता है। रियल वर्ल्ड में हम देखें तो जो पॉलिटिकल लीडर्स है all over the world, India की बात नहीं की जा रही, पूरे वर्ल्ड के अंदर like all other professionals are motivated by a desire to advance their political careers. क्या पॉलिटिकल करियर्स, कि इन लोगों को जनता तो भाड़ में गई, इनको तो अपनी पड़ी है कि कैसे ना कैसे करके इनका जो पॉलिटिकल करियर है वो इम्प्रूव हो। क्या वो चाहते हैं कि आज मैं इसका चुनाव लड़ा हूँ, कल इससे भी बड़े पद का चुनाव लड़ूंगा, कल इससे भी बड़े पोस्ट का, वो मतलब सीएम तक पीएम तक बनने का सपना देखने रहते हैं। वो जनता को नहीं देखते कि जनता का क्या है क्या नहीं है, वो बात की बात है, पहले तो इनको अपनी देखनी रहती है। दूसरा पॉइंट बताया जा रहा है कि they want to remain in power to get power and position for themselves, कि वो पावर में रहना चाहते हैं, वो नेता हमेशा बने रहना चाहते हैं। और ऐसा वैसा नेता नहीं, नेता पावर पावर वाला नेता, ठीक है, मतलब जो सीट पे हमेशा बैठे रहे, उनकी पोजीशन हमेशा मेंटेन रहे। यानी ये लोग जो नेता लोग हैं ये अपने बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, ठीक है। अब हो सकता है आपके मन में क्वेश्चन करो कि नहीं सर, हमारे यहाँ पे तो जो बंदा है, वो जो लीडर है वो तो काफ़ी अच्छा है, वो तो बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है, ऐसा सोच सकते हो। अब इसमें भी यही कहा जाता है, they may wish to serve the people as well, but it is it is risky to depend entirely on their sense of duty. हो सकता है कि कई लीडर्स अच्छे हों, लेकिन उनके सेंस ऑफ ड्यूटी पे हम रिस्क नहीं ले सकते, कल को उनका मूड बदल गया तो भाई क्या करेंगे आप। तो इसका फिर सोल्यूशन क्या है? तो इसके सोल्यूशन पे अगर हम बात करें तो देखो, पहला सोल्यूशन तो ये निकल के आता है कि उनके जो कैरेक्टर है, उनका जो नॉलेज है लीडर्स को, उनको इम्प्रूव करवाया जाए, कि जो उनका कैरेक्टर, उनको एक अच्छा कैरेक्टर बनाया जाए, उनकी जो नॉलेज है वो काफ़ी अच्छा दिया, उनके दिमाग को काफ़ी ज़्यादा डेवलप किया जाए। तो ये तो थोड़ा बड़ा मुश्किल सा लग रहा है। क्यों मुश्किल सा लग रहा है? अगर जायज़ सी बात है, इनको ज्ञान देने जाओगे, इनको कुछ सिखाने जाओगे तो तुमको ही सिखा के भेज देंगे, ठीक है, तो ये तो थोड़ा मुश्किल है। लेकिन दूसरा वाला तरीका जो है वो काफ़ी सटीक है और इसे आप मतलब बहुत अच्छा तरीका है। वो क्या, कौन सा तरीका है कि आप क्या सक, कर सकते हो कि जो पॉलिटिकल लीडर्स है आप उनको रिवॉर्ड दे सकते हो।
अगर वो जनता के प्रति अच्छा सर्व करे, और पनिश भी कर सकते हो अगर वो ऐसा नहीं करते। कि ये क्या है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं अगर वो अच्छा काम कर रहे हैं तो आप उनको रिवॉर्ड दो, आप उनको रिवॉर्ड दो। अगर वो काम अच्छा नहीं करते तो उनको पनिश करो। अब ये रिवॉर्ड और पनिश क्या कौन करेगा, यानी हम ही लोग करेंगे, जो जनता होगी वहाँ की वही करेगी। अब ये रिवॉर्ड और पनिशमेंट से मतलब थोड़ा सा समझ में नहीं आया क्या। रिवॉर्ड का मतलब ये होता है कि जैसे पॉलिटिकल लीडर अगर अच्छा काम कर रहा है तो आप उसको नेक्स्ट इलेक्शन में दोबारा चूज करो, क्या दिक्कत है, काम तो उसने अच्छा किया है। नेक्स्ट इलेक्शन में अगर उसने मतलब वादे तो बहुत किया उसने पर काम ही नहीं किया, लोगों के लोग सेटिस्फाई नहीं उसके काम से, नेक्स्ट टाइम पनिश कर दो। पनिश में क्या मारो पीटो नहीं उसको, नेक्स्ट टाइम उसे वोट ही मत दो। वोट मांगना है बोल दो हाँ हाँ भाई दे देंगे दे देंगे, जाके किसी जिस जो आपको अच्छा कैंडिडेट लगता है उसके कंपैरिजन में उसको जाके वोट दे दो, सिंपल, ठीक है। तो इससे चीज़ ये समझ आते हैं, देखो इसमें आगे चीज़ ये बताया जा रहा है कि जो, जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, इसको थोड़ा ये, ये तो इससे अलग चीज़ है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बुक में हालांकि मेंशन है, यहाँ पे पॉइंट्स में मैंने नहीं लिखा है। देखो होता क्या है कि जो लीडर्स होते हैं वो ये तो जानते हैं कि भाई मुझे कुर्सी अपनी बचानी है, कुर्सी बचाने के लिए उनको काम तो करना पड़ेगा। अब वो कैसे काम करते हैं कि चाहे भले ही वो कुर्सी के चक्कर में आए कि मैं पावर में रहूँगा, मैं काम मतलब मैं काम लोगों का बाहर में जाए, मैं पहले गाड़ियाँ खरीदूंगा, अपना बंगला बनाऊंगा, घर बनाऊंगा, ठीक है, वो इस चक्कर में आए हों। लेकिन जैसे जैसे वो लोग पद पे बैठते हैं फिर धीरे धीरे उनको सेल्फ रियलाइजेशन भी होने लगता है कि अगर जनता के मुद्दों को मैं नहीं उठाऊंगा, अगर जनता के मुद्दों को मैं नहीं उठाऊंगा, जनता के लिए कुछ भी काम नहीं करूंगा, तो यार नेक्स्ट टाइम मेरे को तो वोट ही नहीं देंगे। लालच सुन के रहती है ना कि भाई नेक्स्ट टाइम भी वही बनकर आए। ये चीज़ ही ऐसी होती है कि वो चाहते हैं कि भाई नेक्स्ट टाइम भी जनता उन्हीं को वोट दे। इसी वजह से कुछ ना कुछ दिखाने के लिए तो कुछ ना कुछ तो करेंगे, दिखाने के लिए रोड बनवा देंगे, हॉस्पिटल बनवा देंगे, कोई काम तो करेंगे ना। तो इसकी वजह से क्या होगा, जाने अनजाने भी ये हमारे लिए सोचेंगे, हमारे लिए काम करेंगे। अगर competition ही नहीं होगा तो उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता। आप वो जीत के आ चुके हैं, कोई competition में है ही नहीं कि चाहे काम करें या ना करें, कौन चुनने मतलब कौन देखने वाला है उन्हें। तो competition होना तो अच्छी चीज़ आती है हमें निखर कर। कंक्लूज़न क्या निकलता है, कंक्लूजन में हमें इतना समझ में आता है कि जो political competition है वो डिवीज़न तो पैदा करती है, जैसे स्टार्टिंग में हमने पढ़ा, थोड़ा अगलीनेस भी क्रिएट करती है प्रॉब्लम। लेकिन क्या होता है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स है फोर्सफुली उनको लीडर्स जो होते हैं उनको सर्व करना पड़ता है, चाहे पॉलिटिकल पार्टीज हो या फिर लीडर्स हो। इतना तो हमने समझ लिया है। जैसे अभी एग्जाम्पल के तरह मैंने बताया, देखो आवाज़ भी अगर आप लोगों तक आ रही हो, चुनाव का दौर है, लोग इधर उधर घूम रहे हैं नारे वारे लगा के, देखो सुना आपने? अब ये बताना है कि ये कौन से पॉलिटिकल पार्टी के जो लोग हैं जो नारे लगा रहे हैं, ठीक है। आज की वीडियो तो वैसे यहीं ख़त्म हो जाती है। वीडियो कैसी लगी है वो आप लोग ज़रूर बताइएगा। तीन चीज़ें करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक कमेंट एंड शेयर। इनमें से दो चीज़ें, चलो दो चीज़ें जो आपको पसंद आती है वो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा, इंपॉर्टेंट होने वाली वो वीडियो भी, ये वीडियो भी इंपॉर्टेंट ही, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इस वीडियो को कवर किया है और आप लोगों को भी वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छे से समझ में आई होगी। तो मिलते हैं अपन लोग नेक्स्ट वीडियो में। प्लेलिस्ट बनी पड़ी है, इससे इसी चैप्टर से और भी वीडियोस आपको देखनी है अलग-अलग टॉपिक्स को, तो आप कवर कर सकते हैं, ठीक है।